अधोक्षानंद ने किया मोदी का विरोध।
नरेंद्र मोदी को अपने किए का खामियाजा भुगतना पड़ेगा। उन्होंने जो कुकृत्य किया है, संविधान के साथ खिलवाड़ किया है, सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग किया है, बेगुनाह लोग मारे गए हैं उनके करतूत से, और उन सबको कत्लेआम कराने का सीधे तौर पर नरेंद्र मोदी जिम्मेदार हैं। इस, इसकी गवाह भारत की सुप्रीम कोर्ट और नानावटी आयोग है, उसका दंड भी उनको मिलेगा और सरकारी दंड कितना मिलेगा मुझे नहीं पता।
धर्म नगरी में जो हो रहा है उस पर क्या कहना है? उनके लिए जो प्रस्ताव पारित
इस धार्मिक नगरी में राजनीतिक प्लान रचने का कोई ज़रूरत नहीं है। ये धर्म क्षेत्र है, यहाँ यज्ञ अनुष्ठान जप तप और गंगा स्नान करने के लोग लोग आते हैं। प्रधानमंत्री बनाना, मंत्री बनाना, एमपी सांसद बनाना, ये ये लोगों को राजनीतिक कार्यालयों में और दिल्ली में अपना प्लान करना चाहिए। यहाँ पर उनको ये सब नहीं करना है, ना ही इसकी इजाज़त दी जाती है।
आप विरोध करते हैं उनका।
हम विरोध करते हैं ऐसे किसी भी हरकत का जिससे यहाँ राजनीतिक माहौल कायम हो और धर्म की पवित्रता पर असर आए। और वैसे भी नरेंद्र मोदी कत्लेआम के दोषी हैं, वो गुनहगार हैं और जब तक खुद प्रायश्चित ना हो उनके मन में और भाव पवित्र ना हो, तब तक उनको धर्म क्षेत्र में आने की क्या ज़रूरत है।
संतों का आशीर्वाद उनको मिलेगा कि नहीं मिलेगा?
नहीं मिलेगा। ऐसे दोष युक्त कर्म करने वाले को संत आशीर्वाद नहीं देते हैं। और जो संत बन करके बात कर रहे हैं, जो वहाँ सम्मेलन में आएंगे उनके कैंप में, मुझे लगता है कि वो आरएसएस के कार्यकर्ता हैं और संत का भेष धारण कर लिए हैं, वो संत नहीं है।